प्रिटिश के आने से पहले ट्राइबल ने एक चीफ हुआ करते थे जो important person होते थे जो लोगों के मुखिया कहलाते थे इन लोगों के पास कुछ economic power होती थी कुछ administration power भी होती थी ये territories को control किया करते थे और इन लोगों की अपने police हुआ करती थी ये लोगों खोद rules decide करते थे forest management और land management पर और कहीं भी यहां पर जगड़ा हो जाए यही लोग यहां पर justice किया करते थे यानि चीफस वगएरा लेकिन जब बिट्शर्स रूल आया तो क्या हुआ कि जो ट्राइबल चीफस थे उनकी जो पावर थी उनके जो काम थे वो चेंज हो गए थे अब इन लोगों के पास कुछ भी ऐसा अलो नहीं था कि अपनी मर्जी से कर पाएं अब जो बि ज़राने के तोर पर यानि कुछ गिफ्ट देना पड़ेगा अब सब चीफस की और्थार्टी भी खतम हो गई थी जो ये लोग एंजॉय करते थे इवन तो कि ये सब अपने ट्रेडिशनल फंक्शन को भी फालो नहीं कर सकते थे इस परते हैं वाट हैपन चो दा शिफ्टि कल्टिवेटर्स जो ब्रिट्शर्स लोग थे उनको बहुत सारी प्राब्लम्स हुई जो लोग एक जगा से दूसरी जगा गुमते रहते थे जो शिफ्टिंग कल्टिवेशन करते थे क्योंकि इन लोगों का खुद का तो कोई गर ही नहीं होता था जो ब्रिट्शर्स थे व सब को कंट्रोल करना, उनको अडिमिनिस्ट्रेट करना बह। इजी हो जाता था। उनको मुश्किल होता था कि एक जग़ सी दूसरी जग़ जाने वाले लोगों को रूल करना। तो ये इसनुद क्या चीज ये थी कि इनको land settled कर दी ताकि ये लोग settled peasants की तरह काम करने लगे अब इन्होंने क्या कि land का measurements किया और land को divide किया कि किस के हिसे में कितनी land आएगी और फिर उसी के हिसाब से revenue fix किया गया और revenue collect करने के बाद peasants कुछ tenants बनाए गए ये जो peasants होते थे landlords जो tenants होते थे ये लोग क्या करते थे पे करते थे rent को और फिर बाद में revenue collect किया करते थे Britishers को तो next video में इसको continue करेंगे thank you for watching this video